वाहिगुर्जी का खाल्सा वाहिगुर्जी की फते सब तो पहला ता मैं तन्यावाद करना चाहता हूँ वामन मेश्राम जी का जिनोंने हम सभी को अकठा करके ब्राह्मनबाद के खलाब मूर्चा खुला है दूसरा ब्राह्मनबाद की बात करना चाहता हूँ इसका तो यह थापस है उपर से कुशोर मू में रामराम बगल में शुरी उपर से ये करता है हम सभी एक हैं सभी एक हैं तो मौटियों को अंदर से काठता है तो मैं इसके स्वंद में एक पोईम रेडि की थी जिसका सरलेख है बेगमपुरा खालसा राज खालस्तान तो मैं सोरी मांगता हूँ मैं ये पंजाबी में लिखी हुई है तो चलो कोशे ऐसा मेक्स करके बोल दूँगा ठीक है उच नीच का परमटा के मूल नुवासी नाल मला के सिख्या गुरुआ दी अपना के बेगमपुरा खालसा राज लिया मांगे दबे कुचले लोकांदी फिर सरकार बना मांगे मूल नुवासीयों की फिर सरकार बना मांगे वर्न वंड ताइम का के जो ब्राह्मनबाद ने वर्न वंड पैदा किया है वर्न वंड ताइम का के शिटकारा मनुवातो पाके शुद्दर बाल मीक नाख वाके सबना वर्गादा एक परिवार बना मागे दबे कुछले लोकादी सरकार बना मागे दबे कुचले लोकांदी सरकार बना मागे लोको ब्रामनबाद प्याके फटा जाट चमारदा लाके कमबोज सैनी सीमबे आद मलाके ओ बेगमपुरा खालसा राज ल्यामागे दबे कुचले लोकांदी सरकार बना मागे दबे कुचले लोकां दी सरकार बना मागे वीरो पेनो जात गोतनू लाके सेंग कौर नाम दे नाल लाके बख्षश कल गी तर दासमे पिता दी पाके हो या पुलानू बख्षा मागे दबे कुचले लोकां की सरकार बना मागे जैसे दासमें पाश्या ने या पूरना खालसा बनाया था सबी दबिले कुछले लोकों को साथ लेकर बनाया था उसका नाम रखा था खालसा अब हम बात करते हैं जट की, चमार की, जान बार्मी की, जान शीमबे नाई की लेकन जो खालसा है कल ब्राह्मन मेश्रम जी भी बोल रहे थे हम तो खाल सा को ही वामन सौरी सौरी पर प्रनोशिंग वामन तो मैं इससे बात भी इनसे बात भी करने चला रहे आपने यो ये नाम रखा हुआ है थोड़ा मेक्स हो जाता है कुछ इस बारे के मैं सोच चूँ बहुत लोग को ऐसा ही जानते हैं मैंने वामन बोला था लेकिन आपने वामन अंडर्स्टेंड कर लिया तो जो पूरन खाल सा है उसमें सब जात पास खत्म हो जाती है इसलिए देखो जब भी कुछ करते हैं हम यहां पर आए हैं यह आईडी लेकर आए हैं इसका मतलब है कोई discipline राइडी के साथ हम नहीं हैं तो इसका मतलब है कुछ गरवर है इसलिए जब गुरु तेख बहादर जी का सीज कार दिया था मुगल समराटों ने जो भी हुआ था जिनेव बचाने के लिए तो जब सीज कार दिया तो गुरु गोवन सिंग जी थोड़ी चोटी उमर के थे उन्हें पूछा वे बहाँ पर कौन था सेख थे तो लोगों ने बोला हमें कुछ नहीं पता सेख थे या कौन थे यो लोग थे पता नहीं कौन थे तो गुरु साब जी नहीं बोला था कि मैंने मैं ऐसा पांत सजाऊंगा चिडियों से मैं बाज लड़ाऊंगा तो उन्हें अपने प्थान देल्ड़, जो भारी रूप है, उसने बोला था, सिकh बाल निय कटेगा, जो खालसा होगा, उनने अमर तियार किया, तो उसने अमर शकाया, उसके बाद मना किया यह बारी रूप है यह से बार एब। our जिस ढेश kok जंड़ा होता है, हम सोचते हैं कि यह कांट्री है। जिसका भी जंड़ा लगवाय को फोलोह करते हैं । इसलिए यह कॉम नेशन बानते हैं इसकी पहचान होती है, बारी पहचान दस्टार खुला दाडा। ते अंदरूनी पष्चान है गुरू ग्रांट साब जी को मानव ताक तो सभी को एक समझना जो सिख होकर जादपाथ जहां खालसा होके जादपाथ में बज़वाश करता उन्हां खालसा है ना सिख है जादपाथ दियां टपल की रहां जादपाथ की टपल की रहां कटी ये गलामी दियां जंजी रहां फैद बदल लिए तक दी रहां अंबेद कर बाबेदी भी सोच लियावागे सब बारगांदार आलके खालसान बनावागे सब वारगांदाराल के खालस्तान बनावागे होन गड़ों 15% नू ला जो होन गड़ों 15% नू लाके पचासी तुरिये काभला एक बनाके बेगमर पुरा खालसा राज लियावागे दबे कुचले लोकांदी सरकार बनावागे इन्या ही बेंतियां देना सेक्टरी साफ दा सारी कमेट्टी दा आय हुए महमाना दा तै देलो दनवाद कार दा हुए जेना ने टाइम दता है मिन उन्वाजा है वाहे घुर जी का खालसा वाहे घुर जी की फते बहुत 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 दनेवाद All right delegates, we are ready to begin the third session Before that, I would request Saswathi Natta who is the PhD student at University of Maryland and who is doing a project on Dalits in America She wants to make some announcement for you So I request Saswathi to come over Hello Hi everyone, so welcome back from lunch Before the start of the next session I want to tell you a bit about myself and this project that I'm doing that definitely is relevant to anybody who identifies as Dalit in the U.S. So I've been coming to these conferences as a child with my father, with my parents I identify as Dalit I was born in India, moved to the U.S. when I was very young and this struggle is something that is really close to my heart So now I'm starting my graduate school I'm two years into my PhD and one of the projects that I'm doing is something that it's sort of like recording the stories of people who identify as Dalit and as broader South Asians in America but specifically I'm looking at people who are Dalit Indians in America or identify as Dalit and I want to know what your stories are in India the experiences that you've faced how you came to America and the experiences that you've faced regarding being Dalit or being Indian in the U.S. And I want to record these stories so that from an academic standpoint we sort of publish that we exist we are here and these are things that are important to our community these are discriminations that we face on a daily basis maybe at jobs maybe at work all of your stories and I'm trying to do it in a very sort of methodical recorded academic standpoint so it's something that is worth publishing that people will listen to that people will say hey these guys are here and this is an issue that needs to be addressed right so if you guys anybody who wants to tell your story and volunteer I will be in that corner over there just tap me on the shoulder my name is Saswati and I'm at the University of Maryland and just tap me on the shoulder and give me your contact information I'll reach out to you and I go around recording you know I just have a small recorder and we'll set up a phone call I'll record your story things that you faced in India and things that you faced in the U.S. sort of so that other people I can publish I can write it up and other people will know what's happening okay thank you all right thank you Saswati we can finish this activity in the interaction session that we have after this session we are beginning the third session of this world conference on the castes in India and this session is called as the International Delegate Session now hundreds of delegates are participating in this conference from across the world and from almost all the continents the session would intend towards coming up with a working strategy for social structural change and eradication of evils like caste as you all know that Bomb Safe is playing a lead role in this movement and thus it is highly crucial to strengthen the international network of Bomb Safe to achieve an assured success in this movement thus the following subject would be discussed in extensive detail in this world conference and the subject is it really matters a lot the subject is what role can analyze play in strengthening the movement globally or it is indispensable to strengthen the Bomb Safe International Network on a global scale to ensure the success of social struggle in India now I would invite the guests for the speakers for this session Swati Savant who is a women activist in the USA Mr. M. K. Parmar who is the international coordinator for Shingen countries Bomb Safe please come over and take your space on the stage sir Mr. Sarabjit Singh who is the spokesperson and media advisor of SADA that is Sri Ramani Akali at the Alam Register USA I would also request Mr. Pinder Paul who is from Begampura Shahar Sabha New York to please come over and take up your space on the stage I would request Mr. P. N. Solanki who is the national in charge of the trade union run by Bomb Safe RMBKS I would request Dr. Sukhpreet Singh Udhoke who is a Sikh historian and authorized philosopher I would request Mr. Sampat Sasane who is the international coordinator for Bomb Safe USA chapter to come over and please take up his space on the stage I would also request Dr. Jeevan Bhai Parmar to please come up and take his space on the stage Dr. Jeevan Bhai Parmar then I would request Kunda Malawi who is a representative from the Adivasi community and is straight here from Yavatmar Maharashtra to come over and take up the space on the stage please since we have a very limited space on the stage other speakers might sit in the front row and wait for their turn I would request Professor Kassab to please be seated in the front row I would also request Mr. Dilip Palwe to please come over and take up a space in the first take up a chair in the first row there would be speeches by Srikanth Sintala and Jeevan Bhai Rao they are not here at the moment they will be joining us shortly alright so we are beginning this session the first speaker would be Swati Savant who is a woman activist in USA so Swati I would invite you to take up and deliver your speech so Jeevim I am Swati Savant I am New York State Licensed Attorney and practice immigration law my focus is on humanitarian immigration I mostly work with low income immigrants from Africa Central and South America and Asia I work with women who are victims of domestic violence as well as the victims of crimes I help people who are placed in deportation proceeding and do my best to keep them in the United States and with their families I have served as a commissioner on the Cambridge Commission on Immigrant Rights and Citizenship in Massachusetts so I am going to talk about women's empowerment through Ambedkarism Dr. Ambedkar was compassionate and empathetic to women's issues that espouse equality of gender and had said I am a great believer in women's organization I know that what they can do to improve the conditions of the society if they are convinced in the eradication of social evils they have rendered great service I will testify to that from my own experience ever since I began to work among the depressed classes I made it a point to carry women along with men Dr. Ambedkar provided an inspiring preamble to the constitution which emphasized justice liberty equality fraternity based democracy in India irrespective of caste class gender and religion Dr. Ambedkar provided an adequate inclusion of women's rights in the political vocabulary and constitution of India I want to give an overview of women's rights that are part of Indian constitution first is the right to vote today how many Indian women who fight for equal rights know the contribution of Dr. Ambedkar our constitution has granted voting rights to all Indian women as a right because of Dr. Ambedkar before independent India the right to vote was given only to the rich the landed and taxpayers right to vote is a constitutional right conferred by article 326 that gives voting rights to all women and men in India second is the Hindu Code Bill it's nothing but declaration of women's rights it spoke of giving back dignity to Indian women and giving equal rights to men and women it was a revolutionary major and first step towards the recognition and empowerment of women in India though this Hindu Code Bill did not pass but it was later split into four bills the Hindu Marriage Act 1955 the Hindu Succession Act 1956 the Hindu Minority and Guardianship Act 1956 and the Hindu Adoption and Maintenance Act of 1956 these acts gave independent status to women they had right to property succession adoption and divorce third is the Maternity Benefit Act article 42 of the Constitution of India is a part of directive principles of the state policy it incorporates a very important provision for benefit of women a direct state to make provisions for securing just and human conditions of work thus enacted Maternity Benefits Act fourth is equal pay for equal work article 39 of the Constitution talks about equal pay for equal work which is also part of directive principles of the state policy Dr. Ambedkar said we have also taken care to see and this is an important point that women shall be paid the same wages as men the fifth is article 15 section 1 prohibits gender discrimination article 15 section 3 permits special provisions for women sixth is article 23 of the Constitution specifically prohibits human trafficking such as the devdasi system and the seventh is article 51 that speaks of fundamental duties of every citizen of India section E emphasizes that every citizen has a fundamental duty to renounce practices derogatory to the dignity of women now that Dr. Ambedkar is not with us can we use educate organize agitate mantra to help women yes we can I want to share two such examples that demonstrate that Ambedkari principles work flawlessly for empowering women these women realize that they are not helpless they do not need anyone else to help them and they carry the power to change within themselves we as Ambedkar's army just need to ignite that realization into women's minds the first story is from Madanpura a village in the West Bengal situated on the arsenic belt in India being in the arsenic belt means there is a natural occurrence of arsenic in the soil and ground water consumption of ground water which elevated arsenic levels over a prolonged period has resulted in a serious health hazardous in the region ranging from skin defects to cancer in different organs a woman named Hashiba organized a group of women they started meeting Hashiba who has studied until 9th standard initiated the idea of kitchen gardening she explained to women in the group that vegetables grown in arsenic less water were unhealthy for their family she said that if we grow vegetables in our kitchen we have control over what we grow and what we feed our families we sometimes do not have enough money to buy vegetables from the market but from our kitchen garden we get many fresh vegetables almost all the women in that village have started kitchen gardening not only this but those women also put pressure on public officials and government about the water issue the government was also thinking about that problem but the organized efforts of these women made a big difference in solving their problems these rural women were living the ambedkari principle of educate organize and educate first hand the second story is also from a village in West Bengal there was issue of extreme poverty and high levels of corruption in the village Panchayat would not listen to women one woman Shoma educated women of their rights she organized women into smaller groups where they will take ownership of their problems and bring discipline in the group to empower themselves to deal with massive corruption and disempowerment women in the village decided to learn about RTI that is right to information act in small groups these women received training in RTI and fundamental rights these women were not aware that they were entitled to ration or that they can hold Panchayat responsible for their actions after this training they become aware of the fact that the nearest Angadwadi is very far away from their village these women decided they need an Angadwadi and so they found out the requirements for building an Angadwadi they made an application they made an application to build an Angadwadi in their village got signatures from 80 families and submitted to child development projects officers these women started thinking strategically and started to work on what was more important to them this change happened because they sought education on the subject they were organized and agitated over the things that mattered this is how empowered women can improve their life as well as the life of their community thank you thank you so much Swati for sticking to the time we are proud that a person like you stays in USA and representing women over here it's really your live example of women empowerment will bring it to reality through this movement next speaker would be a very important person present here he is the international coordinator for BAMSAFE and a very senior activist Mr. M.K. Parmar international coordinator of BAMSAFE I would request you sir to please come over and deliver your speech one request to the speakers is don't take that alarm lightly it is for you to remind you that you have to conclude within two minutes I will remember Jai Bheem Jai Mulnivasi First of all I am K. Parmar from India before I dwelt on the subject at the outset I would like to make an appeal to all the participants and delegates to pay respect the statue of Dr. Bha Vastav Ambedkar that is behind in the library the father of the Indian Constitution Dr. B. Ambedkar who fought for the downtrodden people of the India I think after so many years in this riots and with the help of the Raman Misham the people are making strong united and I think we will unite we will fight for the our faith so I will not read my paper I will change my mind and I will give subject I will give this jaros copy of my paper I I will tell you I will tell you पालों से हमारी जिवेदना, हमारी दूप, हमारी दर्द, जो भ्रमिन लोगोने में थिया है, उसको लेकर हम साथ में लड़ेंगे भगा साथ के लिए, नथी जान्यूं हमारी पंत मां आपत पड़ी छे, हमको पता नहीं कि हमारे पंत में क्या होने वाला है, मगर हम युनाइट होकर लड़ेंगे, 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 मैंने इस तो सोचा कि 98 में, तो एमजाबाद के अंदर में से 98 में है, एमजाबाद के अंदर, शालाना बामसेफ का एक अदेशन हुआ था, तो मैंने तीन दीन चलग वो ड़ेट एलिकास प्रामधी, दूर दर्शन, ते मीडिया और गवर्मेंट, एक अंदर टाइम, आइवाद नौन नौइंग थे अबाउद बामसेफ, मर्जब मैं और मैंसाम साफ दोजार एक में लंडन में मिले, विर्दी साब भी थे, गौतम चक्रवर्दी भी थे, और मुझे पता लगा कि बामसेफ क्या है, तो लड़ाई में मैं जुक गया, दोजार एक में मैंने लिजाइन भी कर दिया मौतरी से, वो डाइरेक्टर दुर्देशन, और तो जो लड़ाई है, कैसे बामसे लड़ेगा और कैसे करेगा, इसके पूरी बात तो आपको यह पेपर में मिले है, मगर टेक्नोलोजी जो यह जैसे बदलाती है, अलग विदे माइंस अब टो पीपल, अलग विदे दी रिरोशन इन एड़ुकेशन, each and everywhere, when the technology changes, we have to change our mind, our activity and our thoughts. So what Dr. Babasa Mohamed Karhandon, he started his struggle, 1916, सोला में शुरू किया, और बातीत में, he gave all the constitution right. कि विदीन सिक्टीन यर हजारों साल की तो हाव ही फॉर्ट दी वह बहुत लंबा है मैं उसको एलाबेट नहीं करूंगा और वे सेम वे हमारे बामसेब के जो यंग लड़के है उसको कैसे किया जाता है इसका लाश मैं यह पढ़ूगा इन पुछ था प्याव थे मुलिवाशी ग्रेट लिडर अड़्ट बाबा साम अमेट कर्स इdeology बामसेब कि अप्र को लड़के बामसेब कर दो मिदिया एम परी विद दिनू कूमूनिकेशन नहीं सुक्विंदर जिनू विदी मिडिया बामसेब टेक्नो सेवी मिडिया परसन वरकिंग हाट तो इडिलाइज दी डिजिस्टिलाजेशन एंवाटेश सिस्टम तुु आइज के साथ में दुरू जाना बात्तीच आज़ कर सेड़ लाइच जी ये बाते पर तू दिस नुँ इडिया टीविनर रडियू प्रेश्य कि अंस्तर प्रेटाउ इंप अप्लाउम्स अंस्तर आत्र मामकर्णी इंच दिन फिन इजन गाम चेक्साटाउ किती हुश्ट इसे इंद्यूवर्वा इंद्यू चट्नुटिड़ गिल्स इतर नगता अनुट से इंद एप्र आंडिजित इंद्यू नियुवर्ड, लड़ाई दो तरीखे से लिड़ी जाती है, एक तो लोगों को उजागर करना, जैसे कॉंफरेंस करते हैं, ये करते हैं, ये करते हैं, इसको, how to continue, the first step तो जो मैं यहाँ पर आकर मैंने देखा हमारे रेविदास भाईयों ने, सीख भाईयों ने, और माईनोरिटी दे लोगों ने, जो अगेंस्ट वी आर फाइडिंग अगेंस्ट इब्राह्मनिकल सिस्टम, विदिन फ्रेमबर्क आप दे कॉंसुटिटिशन, विदिन फ्रेमबर्क आप दी लॉओ, अब तरक हम मिसाम साब की साथ में भारत में लड़ाई लड़ रहे थे, मगर लाश्ट यर लंडन में हुई कॉंफर्स, मेरी हल्ट की मगराब में गया नहीं था, मगर आज यहाँ पर आकर देखा मैंने, और खास करके सरवजित भाई के घर में रहे कर, उनकी बाते और सब हमारे बाईों को मिले, इच और एवरी जिसको खेमा बोलते हैं सब को मिले और बामसेफ को कैसे वर्ल्ड लेवल पर उनाइट करके हम हमारी लड़ाई लड़े, श्ट्रकल करे इसके लिए एक पूरा प्लेट्फरम बनाना पड़ेगा, और जो आपका हौसला और आपकी बाते सुनकर मुझे लगता है कि हम ये बाते को एक्शन में लाएंगे, एक्शन इज मस्ट, विदावट एक्शन हम कैसे काम कर सकते हैं, तो इसके लिए बामसेफ की साथ के अंदर, बारत मुक्वी मोर्चा भी है, और दोनों के रहबर, वावन मेस्राम साथ है, हम उनकी साथ में जुड़े हुए है, इसके लिए मेसाथ साथ होलते है की, ये, I think we must have a common minimum program, without that program, I think मेसाथ साथ ये, हो नहीं सगेगा, इसलिए I would like to request all the delegates and our brothers and sisters, let us unite, let us fight with this all such things, आपने मेरी बाते सुनी, घंटी बज गई है, इसलिए आपका में शुक्र कर जा रहू, जाए बेम, जाए मुल्नेवासी, सथ्त्रियकाल जी, Thank you so much to the young energy of Parmar Sahab, next speaker would be Mr. P. N. Salonki, who is the in charge, national in charge for RMBKS, राश्च्रिय मुल्नेवासी बहुजन कर्मचारी संग, Mr. P. N. Salonki, साथियों, आज बड़े हर्सका विसे है, कि हम बर्नार्ड पोलेज के इस हाल में, विशु से जाती विवस्था और जातीगत भैद्भाव को खत्म करने के लिए, यहां इगटा हुए हैं, बामसेप संग्ठन के माध्यम से पूरे भारत में सामाजिक जागरती और जन जागरती का महा अभियान चलाते हुए, हमारे संत और महापुर्सों की विचारधारा, समता, स्वतनता, बंधुता और नियाई पर आधारित समाज विवस्था और राज विवस्था कायम करने के लिए हम यहां पर इखटे हुए हैं, इसी तार्तम में डाक्टर बाबासाब अम्बेट करने 1916 से लेके 1946 तक पूरे समाज को जागरत करते हुए, जानकार बनाते हुए और संग्ठित करते हुए, भारत की सामाजिक जो जाती विवस्था है, इसको खत्प करने के लिए भरसक प्रियास किया, और इसके परिणाम सुरूप अगर हम देखते हैं, तो भारती सविधान का निर्मान डाक्टर बाबा साब अम्बेट करके अथक प्रियासों के द्वारा किया गया, जिसमें हजारों सालों से यहां के मूल निवाशियों को मानव अधिकार से वन्चित किया गया, उस हजारों सालों की गुलामी का खात्मा करते हुए, डाक्टर बाबा साब अम्बेट कर ने भारती सविधान का निर्मान किया, और भारती सविधान में जो वन्चित वर्ग था, उसको फंडामेंटल राइट बाहल किया गया, आर्टिकल 14 में राइट टू इक्विलिटी समानता का मोली का धिकार किया गया, आर्टिकल 15 में जाती धर्म, मूलवंस, लिंग, जन्मिस्थान के आधार पर किसी के साथ किसी प्रकार का विवहत नहीं होगा, आर्टिकल 16 में लोक नियोजन में रिप्रेजेंटेशन, ये सबसे बड़ा जो राइट था हमको कि लोक तंत्र अगर स्थापित होगा, तो संख्या के अनुपात में जो गोवर्मेंटल सेक्टर है, उसमें हमको रिप्रेजेंटेशन मिलेगा, आर्टिकल 17 में अस्प्रिस्ता का निवारण, आर्टिकल 18 में उपाधियों का अंत, आर्टिकल 19 में राइट टू स्पीच एंड राइट टू एक्स्प्रेशन, ये जो बोलने का जो अधिकार था, हजारों सालों से हमारा, जो बोलने का अधिकार से वंचित किया था, बोलन की अधिकार दिया तो इसी प्रकार से ड्क्टर बाबास आवल साब अमबेटकर की जो मुख्य biased चिंता थी में ऑजुर्ड के लिए थी वर्कर्स लोगों के लिए थी तो भारती सभीधान में ड्क्टर बाबास आवल अमबेटकर ने article 23 चौprises का को समाहित क्या article 23 में प्राम्राज में खरीद फरूक्त होती थी उसको खत्म करते हुए उन्होंने कानून बनाया सवीधान में समाहिद किया कि मानव का दुरूक्त नहीं होगी और उनका किसी प्रकार का सोसन नहीं होगा ब्रहमनों के राज में बच्चों से भी काम खरवाया जाता था लेकिन आर्टिकल 24 के अंतरगत उन्होंने 14 साल तक के बच्चों के लिए काम करने पर प्रतिबंद लगाया इसी प्रकार से आर्टिकल 43 में न्यूंतम एतन मिलना चाहिए कामगारों को वरकर्स लोगों को उनका जीवन यापन करने के लिए उनका परिवार की परवरिस करने के कम से कम इतनी मजदूरी मिलना चाहिए कि उनका जीवन निर्वा हो सके इसके पूर्में अगर हम देखते हैं तो मजदूरों से काम लिया जाता था, बेगारी प्रथाती बिना वेतन के उनसे काम लिया जाता था, इसको खतम करते हुए डाक्टर बाबा साब अमेकर ने भारती सभीधान में जीवन निर्वाह मजदूरी का प्रोवेजन किया इसी प्रकार से आर्टिकल 47 अगर देखते हैं तो पोसन आहार भारत के नागरिकों को गरीब लोगों को भी कम से कम उनका पोस्तिक आहार उनको बिलना चाहिए और किसी भी इस्तिती में मादक पदाप्थों का उत्पादन वित्रण वित्रे बंदारन प्रतिवंदित होगा केवल औस दी प्रियोजन से उनका उत्पादन वित्रण वित्रे बंदारन हो सकता इस तरह से डाक्र बाबा साब अम्मेट करने भारती समिधान के माध्यम से वरकर लोगों को जीवनिस्तर उठाने के लिए ये सारा का सारा प्रोविजन किया इसी परिपेक्ष में आज अगर हम देखते हैं तो ब्रहमनों की जो सरकार है भारत में तो सबसे जादा कुटारागात उन्होंने किया है तो मजदूरों के उपर वरकर्स लोगों के लिए किया है जो गरीब तपका था उसकी उपर उन्होंने जादा कुटारागात किया है निजी करण, उदारी करण, भुमनली करण की बज़े से जो गौवर्मेंटल सेक्टर था उसको प्राइवेट सेक्टर में बदल दिया गया और उसकी बज़े से कांटेक्ट लेबर जो गौवर्मेंट के वरकर थे उनको कांटेक्ट लेबर में परिवर्थित कर दिया गया इसका परिणाम केवल यही दिये कि अमर्द सेंट जो बहुत बड़े अपसास्ति उन्हों ने जो सर्वे किया कि 83 करोड लोगों की भारत के 83 करोड लोगों की प्रति दिन प्रतिव्यक्ति आए 6 रुपया से लेके तो 20 रुपया प्रति दिन है। इसका मतलब यह है कि इन 50 साल में प्रामणों के राज में गरीब और गरीब हुआ है। मजदूर का जो क्रोट रेट वो बहुत कम हुआ इसकी बज़े से सामाजिक जातीगत विवस्था की बज़े से यह जो आर्थिक गरीबी और जादा भारत में पड़ी है और उसका परिणाम हुआ है कि आज की तारिक में 83 करोड लोग गरीबी और अर्ध भुकमरी की कगार पहुंच गये हैं अगर हमको एसी स्थिती में मुकाबला करना है लोगतन्त्र इसथापित करना है और बाबासे की अपेक्छा यही नहीं थी बलकि भारत में ससक्त और मजबूत लोगतन्त्र स्थापित होना चाहिए और ससक्त और मजबूत लोगतंत्र इस्थापित करने के लिए संख्या के अनुपात में सभी जाती, सभी धर्म, सभी वर्गों को संख्या के अनुपात में प्रतिनी भी तो मिलेगा तो भारत में मजबूत और ससक्त लोगतंत्र इस्थापित होगा लेकिन उसके विप्रीत ब्रहमन का तंत्र बहुत बड़े पेमाने पे मजबूत हो गया हर संसाओं में न्याई पाली का में विधाई का में कारी पाली का में और अन्य जितने भी गोवर्मेंटल सेक्टर ते उसमें ब्रहमन कंत्र मजबूत हो गया इसकी बज़े से भविस्य क के उपर बहुत बड़ा खत्रा है 85 प्रतिसत मूल लिवासी समाज के उपर खत्रा है अब हमको मिल जुलकर भ्रह्मनवाद के ग्रोध में और भ्रह्मनवादी जाती विवस्ता के ग्रोध में SCST OBC एंड इनसे ही धर्म परिवतित मूल लिवासी भाईयों को साथ सयोग एकत्ता होकर सक्ति का निर्मान करना चाहिए और इस जाती विवस्ता को समाप्त करने के लिए विशु लेवल पर हमको प्रियास करना चाहिए अगर भारत तो इस जाती विवस्ता को खत्म करने वाला है नहीं क्योंकि पावर ब्रामनों के हाथ में तो विशु लेवल पर अगर हम ये इंटरनेशनल प्रदरहुट वो बड़ावा देते हैं इंटरनेशनल लेवल पर अगर प्रेसर ग्रूप बनाते हैं तो हो सकता अगर भुमिस में इस जाती विवस्ता के विरोध में हम काम् इसी आसा और उक्वास के साथ आप लोगों ने मेरी बात को बड़े ध्यान के सुना इसलिए आपका बहुत बहुत धनिवाद, जै भीव, जै भारत, जै मुल्यमस्ता Thank you very much Mr. P. N. Solanki ji I would invite on stage to take up his space Mr. Mahindra Kumar, President of Ambedkar International Center, he is here, so please come up on the stage sir Next speaker would be a very important person for us again Mr. Sarabjit Singh ji who is the spokesperson and media advisor of Shiromani Akali Dal, Amritsar in the United States, huge round of applause for Sarabjit Singh ji Vaheguru Ji का खल सा, Vaheguru Ji की फते, जै पीम, जै मुल्यमस्ता अब दासमिंट बाद उको बूजा वाज जाना है ते मेन्नो टैम लाके जाना है ज़हा ते लेज करके मैं पहलो आपको मा भी मांग लूँँआ पड़ाद देता है ते होड मेरे को खोया देंजे जाना देंगा जिड़े बंदेगे मेरे वीरा ने खाउंखांगा बांद कीती है जराग खोल लो कोगी आपाउंड थोड़ा जा गरम जया बोलना ते सुष्थी सास्ती खतम हो जाएगी ते ताड़ियां खाँ पेखोल जानी सारे बारत से आए मेरे सबी बैनों भाईयों मूलनवासियों और साथ में ही योर्प से और कैनेडा से भी जो मेरे मूलनवासी भाईया हैं मैं उनका अपने तैह दिल से स्वागत करता हूँ आज का ये जो मंच जो जे कानफरंस हो रही है इसके पीशे मुझे काम करने के लिए वामन में शर्मजी के साथ समय काफी मिला तो जितना उन्होंने हाड काम किया राद दिन उनकी टीम परमार साथ और उनके जो साथी मैंने देखा कितना उनमें जोश है कैसे उनके एक हद्द में आग लगी हुई है भी किसी तरह से जो हजारों सालों से हमें जो हमारे मूलनवासी बाईयों को गुगलाम बना कर रखा हुआ है कैसे उनको जादी दिलाई जाए इसी तड़ को मैंने संत जनरेल सिंग खालसा बिंडरावाले जिनको सिक अपना वीमी सदी हम बोलते हैं उसका जर्नैल मानते हैं वो भी हमें ऐसे ही जिगहते थे वो भी हमें ऐसे ही अपनी स्पीचों में बताते थे भी कैसे यह जो ब्रामन वादी दूसरी तरफ हमने ये भी दियान देना है जैसे हमने सिकों ने हमसे हमारा जर्नैल शीन लिया गया है संक्ट जर्नैल सिंग कहीं जो दुश्मन जिसके पास बहुत ज्यादा तक्त है वो हमसे हमारा ये जर्नैल शीन सकी इसके लिए भी हमें पुरी ताक्त के साथ वामन महिशरम जी के साथ पूरा लोहे का एक जाल बुनना पड़ेगा क्योंकि जो दुश्मन है वो बहुत शेतान, चतुर और उसकी चांड की अहनिती आप अपने सिरीलों में देखते रहते वो कैसे जाल बुनता है और उसी जाल में ऐसे फसाता है हम लोगों को पता भी नहीं चलता और दोश्ची भी हमारे लोगों कोई बनाता है जो ओबीसी होते है आज मैं सुभा से जितनी स्पीचे सुनी है उसमें जो यहां पर विद्वान आये है उन्होंने सबने इसी बात पर योर दिया है भी हम पचासी परसंट है हमें जातपात के नाम पर बाटा हुआ है हमें कठा होना चाहिए यह बात हम सब को मालम है पर हमने करना क्या है अगर आज इतनी वर्ल्ड के जो मेंबर आये हैं जिनके एक हिर्दे में आग है जो इतना सफर करके भी आये हैं वो चाहते हैं हमें कोई प्रोग्राम ऐसा मिले हम कैसे दुश्मन से अपनी अजादी ले उसके लिए काम करना पड़ेगा अगर हम स्पीचे करते रहेंगे हम सुन चुके हैं हम दो यार साल से गलाम है कोई कहता है मूल वासी पांच यार साल से गलाम है तो फिर पांच सो साल और गलाम बेटे रहें हमें ये सोचना है भी हमने करना गया है पहले नमबर पर जो मैंने मिसूस किया है मैं दो साल से एक गटना गटी थी पंजाब में जिसके कारण मैं पांच से के साथ जुडा हूँ फगवाड़ा हमारे पंजाब का एक जिला है वहां पर हिंदू शिवस है ना जो मनुवादियों का आर एसेस का एक गूर्प है वह उसने वहां पर हमारे मुसल्मान बाईयों को वो गई माता का नाम लेकर जो मुसल्मानों को कूटते हैं मारते हैं पीडते हैं जो सारे बारत में उन्होंने शडेंचर रचा हुआ है जबकि सारे यह फैक्टरियां गवमाता को वहलाल करने की उन्हीं की लगी हुई है सब को मालम है तो वहां पर जो वहां पर मूलनवासी जो मेतकरवदी नोजवान थे उन्होंने मुसल्मान बाईयों का साथ दिया साथ में सिख बाई भी आ गए तो वहां पर ये जो सारे लोग थे फ़कवाडे में कठे हो गए और जो शेवसेना थी वो बहुत कम रह गई तो वहां पर शेवसेना को पीटा भी गया और उल्टा शेवसेना पर परचा भी करवाया गया वो गटना मेरा जीवन बदल का रख दिया उस गटना मैंने उस पर ही सर्च सुरू की भी अगर यही प्लैनिंग हम सारे बारत में करें मुसल्मान सेख इसाई और हम जो सब मूल वासियां कठे हो जाएं तो फिर शेवसेना को पीटेंगे भी RSS को पीटेंगे भी और साथ में उसको जेल में भी डालेंगे तो उस गटना के बाद मैंने बाबा साब को पढ़ा महात्मा जोती राय पूले जी को पढ़ा माता स्वित्री जी को पढ़ा तो पढ़ने के बाद ग्यान बढ़ता गया और मैं सब को जो यहां पर आए हैं उनको यह कहना चाहूंगा भी वो एक बुक जरूर परे करकरे का कातल कौन उस जो उस बुक को पढ़ लेगा उसको सारे छडेलचर का पता चल जाएगा भी क्या है, सिस्टम क्या है, कैसे हमें वो मार्ण पीड रहा है तो मैं मेशरम साब जी को यह बेंती करता हूँ भी हमने सुबा से लेकर सारी स्पीचे सुनी हमें प्रोग्राम दे हम कैसे कठे होकर होता क्या है अगर वो गुजरात में किसी को पीडता है हमारे मूल नुवासियों को, S.C. को, S.T. को, तो पंजाब के लोग खमोशे देते हैं जब पंजाब में सिखों की बारी आती है, तो मदरा, सांधरा, परदेश और महाराश्टर वाले चुप रहते हैं जब महाराश्टर में मराठो को पीड़ता है, तो सिख चुप रहते हैं जब गुजरात में, टूथोजन टू में हमारे मुसलमान बाईयों को, बच्चियों को, नोजवानों को वो शहीद करता है तो उत्री बारत के लोग चुप रहते हैं वो अकेले अकेले को पीड़ता है, कभी वो श्री दरबार सहाफर टेंक को टूपों से हबला करता है और कभी बाबरी मज़द को शहीद करता है वो अलैदा अलैदा करता है, कभी वो सहारन पुर के पुर्क में दंगे होते हैं तो वो एक एक को अकेले केले को नकालता है और पीटता है और हम देखते रहें मैं ये मेशरम साफ जी ने जो हम सब लोकों को कठा करने का जो बीडा उठाया है ये ही हमारे जर्नेल हैं मैं अपनी तरह से इनको आशवशन देता हूँ अपनी पाल्टी की तरफ से हमने इनके साथ पंजाब में श्रोमनी इकालीद अलमरसर ने हमारे जो प्रेडन सरदार सिमरंजी सिंग मान हैं उन्होंने पेले इनको आशवाशन दिया है सिख बाहर के कंट्रियों में जो इस समय उनका बोल बाला गुरू का बोल बाला हो चुका है सिख सारे कंट्रियों में बसे हुए हैं यह आपकी मूमट जो बारत में चल रही है उस पर बहुत ज़्यादा स्योग दे सकते हैं को कि अब आने वाला समय जो है बाहर के कंट्रियों में सिखों के हाथ में आने वाला है को कि जब सिख पहले आये थे उन्होंने यहां परा कर अपने गारबार बनाए अपना पेपर वर किया अपने कामदा देखो सेट किया आप जो सिखों की जनरेशन है वो यहां के पुलेटिकल सिस्टम में कूद चुकी है अगले दास पंदरा बीस साल में आप देखेंगे जो यौरप अमेरिका और कैनेडा में जो सिख हैं वो ब यह समान से गिरेंगे और खजूर में अड़केंगे ना हम इनको मरने देंगे ना हम को इनको बाहर जाने देंगे ना इनको बारत में रहने देंगे इस तरह से हम सारे जाल बुने तो यह बहुत अच्छी लड़ाई शुरू हो गई है पहले हम इंटरनेशनल तोर पर जैसे मेशरम साब नी जो प्रोग्राम शुरू किये हैं अकठे होकर वो साब अकठे होकर काम करें जहां पर भी हमें पता चले हमारा एक संगठन ऐसा मिल्बूत हो भी गुजरात में यह हो गया पर उसी समय उसके चैलंग को कबूल करते हुए दिली के रहें पंजाब से जाएं मदर तो वो हमें पीटेगा वो अगर बंगाल के लोग निकलते हैं उनको पीटेगा महराष्टर में निकलते हैं उनको पीटेगा इसलिए हमको एक ऐसा काम करना चाहिए एक बार फकवाडे की तरह भी जब नेक्स्ट वो वो हटेगा नहीं उसने अपनी चालबाजियों वो मकार है उसने ये काम करते रहना है तो इसलिए हमें जल्दी से जल्दी अब जग वो हम पर हमला करें तो उसको ऐसे डातों चने चबाएं उसके बाद वह फिर देखना ये सारे मूलनवासी तनी तौकत में आपके साथ आएंगे जब हमने बारत में उसका एक चैलेंज डंडे के साथ जूतों के साथ और गुरू की करपान के साथ उसका उतर दिया तो दूसरी तरफ एक जो बड़ी समस्या है बहुत सो जो लोग है वो से ये समझते हैं कि ये जो बाम सेव है ये SC or ST की उनमेंदगी करता है भारत में 52% जो मैंने सरच की है वो OBC है जो सारी ताकत जो सारा पलटा वजना है वो OBC से वजना है तो जो ऑबीसी है उसको खुद ही मालम नहीं भी मैं OBC हूँ सबसे बड़ी बात ये है वे OBC को खुदी मालमनी मैं OBC हूँ जैसे पंजाब है पंजाब में OBC की डिफरेंट कास्ट है ऐसे ही सारे बारत में OBC की डिफरेंट डिफरेंट कास्ट है पंजाब में जो OBC की कास्ट है उससे OBC को पूछो जैसे हमारे पंजाब में रामगडिया बरादरी है लबाना बरादरी है क दो स्टेटों में उसको OBC गोशित कर दिया गया है दो स्टेटों में जो जट बाई चारा वो OBC की मांग कर रहा है पंजाब और हर्याने में तो यह भी OBC है तो जो ब्रामन है वो इनको टाचेबल शूतरी मांता है तो इसलिए इन सब ब्रादरियों को पहले बताना मैं मेश्रम साब जी को कहूंगा हमें जो मूमिट अब बारत में शुरू करनी है स्टी और स्टी को इतना कष्ट दे चुका है उनको सब मालूम है सबसे ज़्यादा योर हमें OBC पर देना पड़ेगा अपनी ताकत को बढ़ाने के लिए तो उससे हमारी जो ताकत है वो हिंदूई समझते थे भी हंदूई पीड रहे हैं हिंदोस तान है और जतने ये क्लींचे बेटें ये भी उनके ही साथी हैं तो हमें नहीं पता ये तो चरह हजारों साल से इनको पीड़ पीड़ कर उन्हें दमया किया हुआ ये तो हमसे भी ज़्यादा दुखी है तो ये त बामसेव ने हम पर करपा की आवी हमको सब मालूम हो गया भी ये तो हम हमारे बाइम हैं तो इनको देखकर हमें इतनी खुशी मिल रही है हम पिक्चरें क दूसरे से खिचारे है तो आप देखे सिक भाई आपका अमेरिका की दर्ती में कितना स्वागत कर रहे हैं जो देव जी माराजी के साथ सारी जिन्दगी जिन्होंने श्टार्टिंग शुरू किया से खिजम मरदाना जी तो वो दलिती थे तो उसके बाद जो सिख लवजा है जो मनुवादियों ने ये लिखा था भी कोई भी विद्या की प्रापती नहीं कर सकता जैसे मेरे एक विद्व जी ने ये सब उनको मालूम था वो जानी जानते और जो उन्होंने देखा इसलिए उन्होंने कहा मैं तो इतने सिखने वाले पैदा कर दूँगा तुम तो कहते हो सिखन शिखनेih दूँगा तो मेरे जो पैरोकार होंगे उनका नाम ही सेखोगा ये ब्रामनवाद पर गूरू जी ने चिनोती लगाई थी सेख का मतलब ही सिखना था वितुम पबंदी लगाते हो ये पढ़ैं ही सकते लिखने ही सकते . एक तो मैन तो सि्खाफ ही इतने त्यार कर दूंगा भी तुम कितने को मारोगे तो सिखी ज़े होगा है वो ब्राह्मनवाड को चुनोती यह सिखी दर्म ही भ्राह्मनवाड मननुवाड को चुनोती था तो जो खालसा पंत सिर जा गया था जो बार्थ के डिपरेंट डिपरेंट जो परदेश्चों से जो पांच प्यारे आये थे जो ब्रामनी वंड के वो तो हमारे पांच प्यारे थे पर जो ब्रामन की बाचा में वो छूदरी थे तो इसलिए जो दर्म रचा गया वो पांच प्यारे खालसा पंथ बना तो वो ही खालसा पंथ जो जो हम दूसरी तरफ कहलें जिनको बारत में कुछला गया था जिन पर छुद्रों को बैट एक अच्छे कपड़े पहनने पर पबंदी वो अच्छे बरतनों में नहीं खा सकते वो सारिया गुलामी की जो जंजीरे ब्रामनवादी मनुवादी ने लगाई थी गुरू जी ने वो सारी जंजीरों को तोड़ दिया तो ये पहला दर्म था जिसने हमारे छटे गुरू ने एक मीरी और एक पीरी दो करपाने डाली किसी भी मजब में दो चीजे नहीं मिलती दार्मिकस्तान पर सियासत नहीं मिलती रासी सता का किसी भी दार्मिकस्तान पर किसी भी दर्म में कोई प्रोग्राम नहीं है एक सेखी जमीया है गुरू जी ने जो बारत के लोगों की ये दशा देखी थी उनको ये मालम था विक्रांती तरम बिनाना राज चले है राज बिना सब दले मले है अगर आपके पास राशी शक्ती नहीं होगी तो कोई दर्म नहीं चल सकता इसलिए ये जो दर्म को चला रहे हैं डंडे से चला रहे हैं ये हम बोलते हैं ब्रामन साथे 3% है और ये सारे मनुवादी कटे करें 15% है वो तो भाईया वो कैसे चला रहे हैं राजशी पावर राजशी शक्ती जो राजशी शक्ती है उसी के सार साथी दर्म चलते हैं पावर है वो तो गुरू जी ने इसलिए जब आप दर्बार सहें में जाएंगे तो वहाँ ऌर दो निशान सहब लगे हुए हैं उसके सामने हमारा शरी अकालतुकद सहब है वहाँ पर लेखेंगे एक दर्म का निशान सहब है और एक राजशी शक्ती का है हमने गुरू जी ने करपने भी दो डाली थी एक दर्म के लिए एक मीरी और एक पीरी तो एक गरीबों के लिए एक स्यासत के लिए तो ये गलामी की जिजीरों से शुटकारा गलवाने के लिए गुरू जी ने सारा संगर शुरू किया था जो पबंदियां ब्रामनवादियों ने लगाई थी गुरू जी ने वो सारियां पबंदियां दूर कर दी एक जगा बैठ कर खाना खाओ एक ही स्रोवर में शनान करो ये तो कहता था कुवे पर पानी बरने से हमारा कुवा परश्ट कर दिया ये चुद्रों ने गुरू जी ने कहा आकर कठे नहाओ कठे खाओ आपके लिए सारे दुरवाजे खो़ दिये हैं ये सारा सिखिज्म गुरू सहबान ने आपके लिए ही जो रचा था तो वो ही जब ये आपका वो राज-बाग जिसको खालसा राज बोलते हैं वो आपके जिसको ब्राह्मनवादी शूदर बोलते हैं जब वो शूदर खालसा बन गया तो उनमें इतनी शक्ती आ गई उन्होंने पंजाब पर अपना राज कैम कर दिया जिसको हम बाबा बंदा सिंग भाधर बोलते हैं जिनोंने गुरुजी की प्रेरना से खालसा राज की इस्थापना की तब पहली बार जो दलत शूदर जिनके पास जो काम करते थे जमीन जिनके पास नहीं थी उनको पहली बार बाРत की इसत्री में उनको जमीने दे दी गई जो खालसा राज के कारन दे तो इसलिए मेरे भाई ओ ये जो सिखिजम है ये तो है ही आपका ये प्यूर खालसा है ही आपके लिए है गुरू जी ने इसकी रचना ही आपके लिए किया पर मैं ये बहुत दुख के साथ कहना पड़ता है भी हमारे दरम में आर एसस ने गस्पै हुआ है आप देखेंगे हमने मामन मेशनम साब जी को भी बोला था जैसे अंदा कनून सिखों पर चाद रहा है जिस आदमी को 15 साल कोट ने कैद की हो उसको 30-30 साल हो गए हमारे आदमियों को हमारे जो नेता हैं हमारे जो जतेदार हैं हमारी जो सिख लीडर्शेप है उसको ड जुलम सिखों पर करना शुरू किया है आप देखते हैं 33 साल से बारत में 1984 में जो सिखों का कतल याम किया गया था अभी तक किसी भी आदमी को फांसी की सजानी दी गई किसी को कोई सजानी देते ये सब को ऐसे ही जो मनोटिया हैं सब दर्मों को जलील कर रहे हैं गुजरात में कैसे मुस्लमान वोर्तों के बच्चों के साथ किया गया किसी दोसी को कोई सजानी मिलती अभी आपको मालम ही हैं जो पाकistान से रेल आती थी उसमें जो बलाष्ट किए अजमेर शृरी में जो बलाष्ट किए वो साद्वी का वो जो करोनल प्रोहित सब स्गूट थे तो इसलिए इनसे कोई इनसाब नहीं मिलना बाबा साब ने जो किया सवधान को रचा गरीबों के लिए सारे वो हाक हकूब उसमें लिखे गए पर जिसके पास ताकत है सवधान को उसकी काच में दिया हुआ उसलिए वो अब बाबा साब के पास नहीं है तो जिसके पास ताकत है वो उसका दुर्प्रियों कर रहा है तो जो मनोटी है वो सवधान को ऐसे नफरत पैदा कर रहा है जैसे सिखों में पैदा किया है मसल्मानों में पैदा किया है भी सवदान सिक्षों को इंसाब नहीं देता ये सवदान मुसल्मानों को इंसाब नहीं देता भी मनोटियों के लोग सवदान से नफरत करें कोई कि जब मनोटियों को इंसाब नहीं मिलेगा कोड से तो वो तो कहेंगे न भी हम इनसाब नहीं मिल रहा तो वो दोरी चाले चालता है कोगि वो सवदान को बदलना चालता है कोगि सवदान उसके वरोध में ईक प्रमानू बंब है मनुवाद के वरोध में तो इसलिए उसने सारी स्ट्रेंचर राचता है मिले पार्लिमेंट मेमरी बहुँ समती हो मेरा आजूलेशन लाकर इसको तर्मीमे करता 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 सब फ़त करता है ऐसलिए हमको बहुत सूजबू से काम लेना पड़ेगा लिडरशिप आहमारे बात होती है लिडरशिप की अगर आपके पास किसी कौंँ के पास सची अब दोनों मिया हस्बेंट और वाइब ने सारा समाज के लिए लगा दिया है तो हमें भी आप दिल खोल कर अपने पाकटे ना देखें समाज के लिए लगा दो ये जिन्दगी का गया प्रोसा है पता नहीं सा असास आएगा के ना आएगा ये तो एक रोनक मिला है मैं थी की बाएब